इस तरह का डेट जब भी बढ़ाया जाता है तो आप यूँ समझिए कि इसके दो पहलू हैं। एक तो अगर समय पे हो जाता तो मेरे ख्याल से और बेहतर होता। दूसरा होता है कि अगर डेट एक्सटेंड हुआ है तो इसका लाभ हम किस रूप में उठा पाएँ। क्या ये डेट लगातार तो वृद्धि होता नहीं चला जाएगा? एक बिहार में थोड़ा ये सशंकित करने वाली स्थिति हो जाती है। तो चलिए हम निगेटिव चीज़ पे डिस्कशन नहीं करेंगे, इसको पॉजिटिव वे में लेंगे कि ये 10 दिन जो लगभग बढ़ने की संभावनाएं हैं, क्योंकि अभी ऐसा नहीं है कि आधिकारिक तौर पे ये नोटिस आपका दिया गया है। हम इस आधार पर इस बात को कह रहे हैं कि अभी आप देखिए एक जो नोटिस ये आपका स्पेशली रजनीश जी हैं, ये नेटवर्क 18 के संवाददाता हैं, और इससे पहले जो भी इन्होंने अपडेट दिया है एक्स पर तो लगभग हमेशा सही ही रहा है, इसलिए निश्चित रूप से इस पर विश्वास किया जा सकता है। तो इन्होंने स्पष्टतया इस बातों को रखा है कि 10 से 12 जून को अब नहीं होगी TRE 3 परीक्षा। BPSC अब 20 जून से परीक्षा लेने पर परीक्षा ले सकती है 20 जून से, और 4 जून के बाद फाइनल रूप से परीक्षा केंद्रों की तैयार होगी सूची। रजनीश कुमार इन्होंने लिखा है कि हेड टीचर, हेड मास्टर और यूपीएससी की परीक्षा की वजह से तिथि में बदलाव, 16 जून को देश भर में आयोजित होगी यूपीएससी पीटी परीक्षा। हेड टीचर की परीक्षा 13 जून को ही होगी, हेडमास्टर की परीक्षा भी 14 जून को ही कराने का लक्ष्य रखा गया है। तो TRE 3 में कुल 4.75 लाख अभ्यर्थी होंगे शामिल। प्राइमरी से लेकर +2 तक की परीक्षा में 5 से 5 दिनों का लग सकता है समय। 15 जुलाई तक हो सकता है TRE 3 का रिजल्ट जारी। मतलब इन्होंने एक तरीके से सारांश में यही इसका सार बताया कि 10 दिन लगभग आपका डेट एक्सटेंड होगा और 15 जुलाई तक इसका रिजल्ट दिया जाएगा। हम लोग थोड़ा सा चिंतित इस बात को लेके थे। अभी देख रहे हैं कि सारे शिक्षकगण हमारे मौजूद है। अमरजीत सर हैं मैथ फैकल्टी, इसके बाद विकास सर जीएस पढ़ाते हैं, साइंस आपका इंजीनियर आशीष सर पढ़ाते हैं, और भी कई सारे फैकल्टी यहाँ पर हैं। तो सवाल ये उठता है कि 10 दिन में किस तरह से हम आपको मैक्सिमम लाभ पहुंचा सकते हैं। यूट्यूब पर जो अभी क्लासेस चल रही है, लगभग 18 घंटे की क्लासेस आपकी चल रही है। Monday to Friday platform teacher YouTube channel है, उस पर 18 घंटे का आपका क्लास चल रहा है, और सैटरडे संडे को जितना भी अपना टेस्ट होता है उसका डिस्कशन चल रहा है। क्योंकि आपको भी पता है कि TRE 3.0 में जो भी अभ्यर्थी शामिल होंगे उनका मैक्सिमम का लगभग सिलेबस एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ा हुआ है। अब उनको लास्ट मोमेंट में अधिक से अधिक रिवीजन की ज़रूरत है जो यूट्यूब के माध्यम से आपका चल रहा है, और अधिक से अधिक प्रैक्टिस की ज़रूरत है जो कि ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में आपका चल रहा है। ऑफलाइन मोड में हमारा तीनों सेंटर पर 150 क्वेश्चन का टेस्ट सैटरडे संडे 2 दिन होता है, जिसमें लगभग 3500 से 4000 के बीच में सारे सब्जेक्ट मिला करके बच्चे उपस्थित होते हैं। और ऑनलाइन मोड में platform by Naveen Kumar Singh app पर होता है। और इसके अलावे और अधिक से अधिक प्रैक्टिस करने के लिए platform by Naveen Kumar Singh app पर आपका डेली टेस्ट हमने दे रखा है सुबह 7 बजे से 9 बजे तक, तो जिससे कि ऑनलाइन मोड में भी जो बच्चे यहाँ नहीं आ सकते हैं अधिक से अधिक लाभ उठा सकते हैं। और जो ऑनलाइन हमसे नहीं भी जुड़ सकते हैं तो यूट्यूब के माध्यम से, चूंकि सारा डिस्कशन तो यूट्यूब पर ही आपका होता है, अंतर खाली ये होता है कि टेस्ट जो आप देते हैं और फिर उसका डिस्कशन देखते हैं तो थोड़ा ज़्यादा फायदा होता है, लेकिन डायरेक्ट यूट्यूब पर आप देखेंगे तो भी आपको फ़ायदा होगा। सुबह 7 से 9 आप देखेंगे टाइम टेबल में 1 to 5 के स्टूडेंट के लिए मैथ रीजनिंग दिया हुआ है मंडे टू फ्राइडे। और मैथ रीजनिंग ऐसा पेपर है कि अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो 100% स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि लगभग 15 से 16 क्वेश्चन आपका 1 to 5 में सिर्फ मैथ से रहना है, रीजनिंग से भी उसका वेटेज अच्छा खासा है। इसके अलावा अन्य सब्जेक्ट भी दिन भर लगभग आपका चलते रहता है। एक बार हमारे कम्युनिटी में जाकर के आप देखेंगे, प्लेटफॉर्म टीचर के कम्युनिटी में मंडे को आपको सारा रूटीन दिख जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात जिस चीज़ को लेकर के अभी उपस्थित हुए कि अगर 10 दिन का डेट आपका एक्सटेंड करता है तो किस रूप में आपको हमारे शिक्षकगण आपको फ़ायदा दिला सकते हैं अधिक से अधिक। हम चाहेंगे कि अमरजीत सर स्टार्ट करें, बाकी टीचर भी अपने अपने सब्जेक्ट के बारे में डिटेल बताएं। सर।
सभी को नमस्कार। जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा और सर ने आपको पूरा डिटेल जैसा कि रजनीश जी के द्वारा इन्फॉर्म किया गया है और उनके द्वारा बताया गया हर इन्फॉर्मेशन आज तक फॉलो हुआ है, तो उसको सही मान के ही हम लोग चलते हैं और चलना भी चाहिए। मेरे साथियों, केवल जो कहते हैं कि 10 दिन डेट एक्सटेंड हुआ है, वो 10 दिन कम नहीं होता है। अभी जो आखिरी में 10 जून को अगर पेपर होती और आज जिस तरीके से हम देख पा रहे हैं आप लोग का कमेंट भी, तो हमारे पास कितना टाइम होता? केवल और केवल 20 दिन के आसपास। और 20 दिन के आसपास में हम लोग बहुत ज़्यादा तैयारी करते तो 1500, 1800, 2000 क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कर पाते, देख पाते। लेकिन अब सवाल ये है कि 10 दिन जो बढ़ा उसमें क्या हो सकता है। तो मेरे दोस्त, सबसे पहले इसे पॉजिटिव वे में लेना है और अगले 10 दिन भरने से मेरा सब्जेक्ट मैथ्स है और मैं मैथ्स में आप सभी को 1000 एक्स्ट्रा क्वेश्चन, 1000 प्लस क्वेश्चन से आपकी सेवा करूंगा और पूरी ताकत प्लेटफॉर्म बाय नवीन कुमार सिंह हर सब्जेक्ट से आपके लिए लगाएगी। और मैं मैथ्स में 1000 प्लस क्वेश्चन में क्या क्या होगा, सबसे पहले तो 18 सेट का जो प्लेटफॉर्म का बुक आया है, एक एक सेट उसका डेली कंप्लीट करूंगा और अभी कर भी रहा हूं डेली कंप्लीट।
मंडे टू फ्राइडे चलता है वो, सैटरडे संडे आप लोग का टेस्ट रहता है। तो एक दिन में 100 क्वेश्चन, तब तो 10 दिन एक्सटेंड हुआ तो 1000, तो 1818 सेट वाला, उसके बाद 6 to 8 का जो मैथ साइंस आया है वो वाला, और उसके अलावे जब लास्ट का 7-8 दिन बचेगा तो हम लोग के द्वारा अलग से भी आपके लिए मेहनत किया गया है और लगभग 5 से 700 क्वेश्चन मैथ्स का आपकी सेवा में प्रोवाइड की जाएगी। और पूरा कोशिश रहेगा कि एग्जामिनेशन में जब आप बैठे तो जो क्वेश्चन सामने आए आपको लगे कि ये सब पढ़ा हुआ है, कुछ भी नया नहीं है। तो मेरे साथियों, पूरी जोशो खरोश के साथ, पूरी एनर्जी के साथ हम लोग तैयारी में लगे हुए हैं और तैयारी को अब मजबूत करना है। और फाइनली 20 जून को जब पेपर होगा तो आप सभी का जय जयकार होगा। धन्यवाद। तो अब आप लोग साइंस के लिए आशीष सर को सुनेंगे।
बिल्कुल सर, अब तो टाइम 10 दिन एक्सटेंड हो गया है। 10 दिन बहुत होता है, अगर आप मेहनत करिएगा तो कितने कितने लोग तो 10 दिन में ही अपने रिजल्ट ले लेते हैं। तो 10 दिन आपके पास अगर एक्स्ट्रा जुड़ रहा है तो ये आप पॉजिटिव इसको सोचिए, कभी नेगेटिव नहीं सोचना है कि मेरा टाइम एक्सटेंड हो गया। अब आपके पास और समय बच गया कि आप पढ़े हुए चीजों को कितना ग्रिप में रखते हो। तो मेरे भाई, क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि आप इतना मेहनत कर रहे हो, इतना मेहनत कर रहे हो, इतना मेहनत कर रहे हो, आपके पढ़े हुए चीज आपको आने चाहिए। अगर आपको पढ़ा हुआ चीज अगर आपको आता है उसी से रिजल्ट होना होता है। लेकिन लोग क्या करते हैं, नया चीज पढ़ने के चक्कर में और जो पढ़ा हुआ चीज होता है उसमें जाकर के सिली सिली मिस्टेक करते हैं, छोटा छोटा गलती करके अपने मार्क्स को घटा लेते हैं। लेकिन हम यही कहना चाहेंगे कि आप सभी लोग को समय मिला है, अगर 10 दिन का समय अगर आपको मिला है तो इस 10 दिन को कैसे यूटिलाइज करेंगे वो आपको एकदम सोचना पड़ेगा। और दूसरी बात, हम लोगों की प्लानिंग और भी बेहतर हम लोग करने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि हमारी टीम हर एक समय सोचती है कि क्या आप लोगों के लिए बेहतर करें जिससे आपका रिजल्ट होना है।